नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Kriti Vidya tutorial में। मैं हूं मिथिलेश वर्मा और आज हम लोग देखेंगे ईवीएस का पार्ट फाइव। इससे पहले हम लोग पार्ट फोर तक देख लिए हैं और जो शिक्षक गण नहीं देखे होंगे तो वो पीछे हमारा यूट्यूब चैनल पे जा कर के देख सकते हैं। ये उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है जो JTET की तैयारी कर रहे हैं या फिर CTET की तैयारी कर रहे हैं या तो किसी भी स्टेट की आप टेट की तैयारी कर रहे हैं तो उन लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये विगत परीक्षाओं में पूछे गए प्रश्नों का उत्तर भी है और व्याख्या भी है। तो चलिए देखते हैं एक एक करके। सवाल पहला है कि कांसा, कांसा मतलब ब्रॉन्ज को, कांसा दो धातुओं का मिश्रण है। ये दो धातुएं हैं, कौन-कौन से धातुएं हैं? कांसा, कांसा किन-किन धातुओं से मिलके बना है? तो तांबा और लोहा, तांबा और टीन, एल्युमिनियम और टीन, तांबा और जस्ता। तो इसमें सही उत्तर जो होगा आपका वो होगा तांबा और टीन। ये दो धातुओं से मिलकर के बना हुआ है, तो सही उत्तर आपका हो गया। दूसरा, कांसा जो है वो दो धातुओं का मिश्रण है। ये दो धातुएं हैं तांबा और टीन। तो ध्यान रखिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आ, आता है परीक्षा में। ये देखिए दूसरा सवाल है हमारा कि कुछ पक्षी हमारी तुलना में चार गुनी अधिक दूरी तक देख सकते हैं। ये पक्षी हैं कौन? चील, बाज या गिद्ध। दूसरा ऑप्शन है बाज, कबूतर या तोता। तीसरा फाख्ता, कौआ और मोर। चौथा है कौआ, चील और बुलबुल। तो आप देख रहे होंगे कि ये साधारण पक्षी है, ये दोनों साधारण पक्षी है, ये इसमें तीनों सा, साधारण पक्षी है, ये छोड़ के। तो मोटा मोटी हमारा जो आंसर होगा वो ये देखिए, ये खास पक्षी है। क्या है कि इन लोग चील, बाज और गिद्ध हमारी तुलना में वो चार गुनी अधिक दूरी तक देख सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा वो पहला होगा, सही उत्तर हुआ पहला। व्याख्या में हम लोग थोड़ा देख लें, हमारी तुलना में अधिक चार गुना दूरी दूर तक देख सकने वाले पक्षी जो हैं वो हैं चील, बाज और गिद्ध हैं। चील, इनमें काली चील, ब्राह्मणी या खैरी चील, ऑल बिल्ड चील आदि। यह लगभग दो फीट लंबी चिड़िया होती है। बाज एक शिकारी पक्षी है। तो बाज क्या है? एक शिकारी पक्षी है। तो ये सब जो है चील, बाज और गिद्ध जो है हमारे हम अपेक्षा वो चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं।
आइए देखते हैं प्रश्न तीन को। कहता है कि कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ ही गुड़, आंवला और हरी पत्तीदार सब्जियाँ जरूर खाने का सुझाव देता है। यह मरीज किस रोग से पीड़ित होना चाहिए? मलेरिया से, दूसरा है मियादी बुखार, तीसरा है एनीमिया और चौथा है बुखार। तो आप दवाइयों के साथ साथ गुड़, आंवला और हरी पत्तीदार सब्जियाँ, तो यह किस रोग, किस मरीज को यह सुझाव दिया जा सकता है? तो मलेरिया वाले को। इसका सही आंसर जो होगा वो होगा अनीमिया। जिसे अनीमिया का बीमारी हो तो उन लोगों को गुड़, आंवला और हरी पत्तेदार सब्जियां खाना चाहिए। सही आंसर जो होगा हमारा तीसरा होगा। कहता है कि जब डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए दवाइयाँ लिखता है तथा साथ ही साथ गुड़, आंवला और हरी पत्तीदार सब्जियां खाने को कहता है तो वह मरीज एनीमिया रोग से पीड़ित है। एनीमिया के लक्षण जो हैं वो है सिर में दर्द रहना, किसी कार्य में मन न लगना और थकान होना इत्यादि है। तो वह मरीज एनीमिया से पीड़ित है। चौथा सवाल हम लोग देख लेते हैं। कहता है रेगिस्तानी ओक एक पेड़ का नाम है जिसकी जड़ें उस गहराई तक जमीन में भीतर जाती हैं जब तक कि पानी तक न पहुंच जाए। इस पेड़ की जड़ों की गहराई इस पेड़ की ऊंचाई से लगभग तीस गुनी होती है। यह पेड़ कहाँ पाया जाता है? तो पेड़ से तीस गुनी लंबी होती है उसका जड़। तो यह पेड़ कहाँ पाया जाता है? ऑस्ट्रेलिया में, अबू धाबी में, रूस में या राजस्थान में? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा पहला, वो रेगिस्तानी ओक जो है वो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। आइए देखते हैं नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग। फाइव होगा। कहता है ब्रेल लिपि में मोटे कागज पर उभरे हुए बिंदु होते हैं, यह लिपि आधारित होती है। तो ब्रेल लिपि जो होता है उन लोगों के लिए जो होता है जिन, जिनको दिखाई नहीं देता है, कहिए कि अंधे लोगों के लिए होता है। अंधे लोग ब्रेल लिपि से पढ़ते हैं। तो ब्रेल लिपि मोटे कागज पर होते हैं और उभरे हुए बिंदु होते हैं। तो यह लिपि आधारित होती है। तो कितने बिंदुओं पर आधारित होती है? प्रश्न है कि कितने बिंदुओं पर आधारित होती है? आठ बिंदुओं पर, छह बिंदुओं पर, दस बिंदुओं पर या चार बिंदुओं पर? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा दूसरा, छह बिंदुओं पर आधारित होता है। आइए कुछ डिटेल्स देख लें इसका। तो ब्रेल लिपि नेत्रहीनों, नेत्रहीनों मतलब वही अंधे लोगों के लिए, नेत्रहीनों के पढ़ने के लिए हैं। वे इस वे इस इसे स्पर्श करके लिखने व पढ़ने में प्रयोग करते हैं। स्पर्श करके, चूँकि नेत्रहीनों को दिखाई तो नहीं देता है, इसलिए वो स्पर्श करके लिखने और पढ़ने में मदद करते हैं, प्रयोग करते हैं। इसका आविष्कार 1821 में एक नेत्रहीन फ्रांसीसी लेखक लुई ब्रेल, ध्यान रखिएगा कि ब्रेल लिपि का जो है वो आविष्कार जो किए थे वो ब्रेल लिपि ने किया था। ब्रेल लिपि ने बारह बिंदुओं के स्थान पर छह बिंदुओं का उपयोग करके चौसठ अक्षरों और चिन्हों वाली लिपि बनाई। अतः यह छह बिंदुओं पर आधारित है। तो ब्रेल लिपि में कितने अक्षर होते हैं? तो चौसठ होते हैं। पहले बारह हुआ करता था, लेकिन ब्रेल ने, लुई ब्रेल ने छह बिंदुओं को उपयोग, छह बिंदुओं पर आधारित ये बनाया। तो अभी ध्यान रखिएगा कि ब्रेल लिपि में कितने बिंदुओं पर काम होता है, तो छह बिंदुओं पर। छठा प्रश्न को हम लोग देखते हैं कि हमारे देश के नीचे दिए गए किस भाग में खाने की चीज़ें जैसे टेपियोका और नारियल को लोग अपने घरों के आंगन में उगाते हैं, घरों के, घर के आंगन में उगाते हैं और उन्हें इनसे बने खाने का स्वाद बहुत अच्छा लगता है। तो वह कौन सा राज्य है? तो वो गोवा है, असम है या केरल है या आंध्र प्रदेश है। तो बताइए कि लोग अपने घर के आंगन में नारियल जैसे पेड़ को उगाते हैं, तो <clears throat> वह स्टेट है आपका गोवा। गोवा में लोग, गोवा के लोग अपने घर के आंगन में ही टेपियोका और नारियल जैसे खाने की चीज़ों को उगाते हैं। सातवां प्रश्न है, कक्षा फाइव के शिक्षार्थियों में जिज्ञासा जागृत करने का निम्न में से सबसे प्रभावी तरीका, जिज्ञासा जिज्ञासा जागृत करने का सबसे प्रभावी तरीका क्या है? पहला है अक्सर इकाई परीक्षणों का आयोजन करना। इकाई परीक्षणों मतलब यूनिट टेस्ट, यूनिट टेस्ट का आयोजन करना, लिखित कार्य में उन्हें अधिक अभ्यास देना, गहन जांच परक और कल्पना परक प्रश्न पूछना, अधिक हस्तपरक अनुभव प्रदान करना। तो इसका जो सही आंसर होगा जिज्ञासा जागृत करने के लिए, तो उसे हम लोग गहन जांच परक और कल्पना परक प्रश्न पूछेंगे तो उसका जिज्ञासा जागृत होगा। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा थर्ड। कक्षा फाइव के शिक्षार्थियों में जिज्ञासा जागृत करने के लिए सबसे पहले यह देखें कि विद्यार्थियों की रुचि किस विषय में है और फिर उस विषय में संबंधित गहन जांच परक और कल्पना प्रश्न, कल्पना परक प्रश्न पूछें। तो इसका सही आंसर होगा आपका थर्ड नंबर। हरप्रीत अपने शिक्षार्थियों शिक्षार्थियों को यह सुझाव देना चाहती है कि पर्यावरण संरक्षण के लिए किस प्रकार एक व्यक्ति सबसे अच्छे संभावित तरीके से अपना योगदान दे सकता है। उनका सबसे बेहतर सुझाव हो सकता है, क्या हो सकता है? घर से बाहर अक्सर आने जाने से बचना। दूसरा है कार, स्कूटर आदि जैसे व्यक्तिगत वाहन रखें।
अपने व्यक्तिगत वाहन के इंजन को नियमित जांच कराना और चौथा है आने जाने के लिए सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करना। तो आप वो जो हरप्रीत हैं वो पर्यावरण संरक्षण के लिए अपना योगदान देना चाह रही हैं, तो कैसे योगदान दे सकते हैं, पर्यावरण को कैसे बचाया जा सकता है? तो यदि घर से बाहर अक्सर जाने आने से बचना चाहिए तो गलत है, काम कैसे चलेगा? कार स्कूटर जैसे व्यक्तिगत वाहन रखना चाहिए, ये गलत है, इससे तो ज़्यादा प्रदूषण होगा, संरक्षण क्या होगा? तो हमारा जो सही आंसर जो है वो होगा चौथा कि आने जाने के लिए हम सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करें, तो जैसे बस वगैरह से, तो प्रदूषण क्या होगा, कम होगा, पर्यावरण संरक्षण होगा। तो हमारा सही आंसर होगा चार। हरप्रीत अपने शिक्षार्थियों को पर्यावरण संरक्षण के लिए यह सुझाव देना चाहती है कि वे अपने द्वारा कम से कम पर्यावरण को दूषित करें, कम से कम पर्यावरण को दूषित करें तथा आने जाने के लिए सार्वजनिक साधनों का प्रयोग करें। आइए देखते हैं नौवें प्रश्न को। हाथियों के विषय में नीचे दिया गया कौन सा कथन सही है? हाथी के विषय में, एलिफेंट, एलिफेंट के विषय में कौन सा कथन सही है? वयस्क हाथी एक दिन में दो क्विंटल से भी अधिक पत्ते और झाड़ियां खा सकता है। तो देख लेते हैं। आगे दूसरा है, तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतः लगभग दो क्विंटल होता है। हाथी, तीसरा, हाथी दिन में आठ से दस घंटे सोते हैं। चौथा है, हाथी अपना अत्यधिक भार होने के कारण बहुत आराम करना पसंद करते हैं। तो इसमें जो तीन कथन जो है वो गलत है, जो एक ही कथन जो है वो सही है। तो वो सही आंसर कौन सा है? तो वो सही आंसर है आपका दूसरा, तीन महीने के हाथी के बच्चे का भार सामान्यतः लगभग दो क्विंटल होता है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा दो। हाथी एक स्तनधारी जंतु है तथा इसके तीन महीने के बच्चे का भार लगभग दो क्विंटल होता है। ध्यान रखेंगे इसको। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं दसवां प्रश्न को। कहते हैं ना कि यदि एक महीने के लिए बिजली न हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा? पूरे एक महीना आपके घर बिजली नहीं हो तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा? इस प्रश्न को पूछने का उद्देश्य क्या है? शिक्षार्थियों के कल्पना परक और चिंतन परक कौशलों का विकास करना, बिजली के स्रोतों के बारे में शिक्षार्थियों का आकलन करना, शिक्षार्थियों की सामान्य जानकारी का आकलन करना। चौथा है समुचित तरीके से बिजली का प्रयोग करने के प्रति शिक्षार्थियों को संवेदनशील बनाना। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा पहला कि यदि बिजली नहीं होगा तो बच्चे किस तरह का कल्पना करेंगे, किस तरह का चिंतन करेंगे। तो हमारा सही आंसर जो होगा वो पहला होगा। कहते हैं कि यदि एक महीने के लिए बिजली ना आए तो हमारा जीवन किस प्रकार प्रभावित होगा। इसका उद्देश्य है कि विद्यार्थियों का कल्पना परक और चिंतन परक कौशलों का विकास करना। तो इसका सही आंसर एक होगा।
बिहार राज्य के लोगों के लिए मधुमक्खी पालन शुरू करने की सबसे अच्छी अवधि कौन सी होती है? कौन सा महीना सबसे अच्छा माना जाता है मधुमक्खी पालन के लिए, वो भी बिहार वाले लोगों के लिए? जुलाई से सितंबर, अप्रैल से जून, अक्टूबर से दिसंबर, जनवरी से मार्च। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा अक्टूबर से दिसंबर। तो मधुमक्खी पालन जो होता है वो अक्टूबर से दिसंबर में सही होता है। कहता है कि मधुमक्खी पालन में बिहार भारत का सबसे अग्रणी राज्य है। बिहार में सबसे ज़्यादा मधुमक्खी पालन होता है। इससे पंजाब में सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाता था। बिहार में अक्टूबर से दिसंबर तक, ध्यान रखिएगा, अक्टूबर से दिसंबर तक की मधुमक्खी पालन के लिए अवधि सबसे अच्छी मानी जाती है। तो अक्टूबर से दिसंबर में बिहार के लोग मधुमक्खी पालन शुरू करते हैं। कोई पक्षी पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है, पेड़ की ऊंची डाल पर अपना घोंसला बनाता है। यह पक्षी हो सकता है कौन? कलचिड़ी, सकरखोरा, कौआ या फाख्ता। तो इसका सही आंसर जो होगा वो होगा कौआ, क्रो। तो इसका आंसर है कौआ अपना घोंसला ऊंची डाल पर बनाता है। पोचमपल्ली एक गांव है। यह गांव एक विशेष प्रकार के कपड़े की बुनाई के लिए प्रसिद्ध है और इसे भी पोचमपल्ली ही कहते हैं। यह गांव निम्नलिखित में से किसका भाग है? कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या तमिलनाडु। तो यह जो भाग होगा, इसका आंसर जो होगा वो होगा आंध्र प्रदेश। पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश में है। लेकिन अब यहाँ पर देखिए थोड़ा डिटेल इसका। पोचमपल्ली आंध्र प्रदेश का गांव है। यहाँ साड़ियों की बुनाई की जाती है, साड़ियों की बुनाई की जाती है। पोचमपल्ली पहले आंध्र प्रदेश में था, लेकिन अब यह तेलंगाना का भाग है। चूँकि यहाँ ऑप्शन में तेलंगाना नहीं था तो हमारा सही आंसर जो होगा वो आंध्र प्रदेश होगा। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग देखते हैं। कहते हैं कि अबू धाबी के विषय में सही कथन चुनिए। अबू धाबी तो पहला है ये, यह रेगिस्तानी इलाके में है। दूसरा है अबू धाबी में पानी पेट्रोल से महंगा है। तीसरा यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है। चौथा है अबू धाबी का मुद्रा का दिनार, मुद्रा को दिनार कहते हैं। तो इसमें सही ऑप्शन कौन होगा? पहला है ए बी और डी, दूसरा है ए बी और डी, यहाँ मिस्टेक हो गया है, ए सी और डी, तीसरा है बी सी डी और चौथा है ए बी सी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा चौथा। चौथा मतलब अबू धाबी में इसका जो सही आंसर है ए बी और सी सही है, मतलब अबू धाबी, अबू धाबी रेगिस्तानी इलाके में है। यहाँ पर जो है पानी पेट्रोल से महंगा है और यहाँ की स्थानीय भाषा अरबी है। तो सही आंसर जो होगा ए बी और सी होगा।
कुछ जानवर रात में जागते हैं। ये जानवर हर चीज़ को जिन रंगों में देखते हैं वे हैं। रात में जागने वाले जानवर मतलब पक्षी लोग रात में जागते हैं कुछ, तो उनको हर चीज़ किन रंगों में दिखाई देता है, तो हरा और पीला, दूसरा है बैंगनी और नीला, तीसरा है काला और सफ़ेद, चौथा है लाल और संतरी। तो जो जानवर रात में जागते हैं उन्हें सभी वस्तुएँ दो ही रंगों में दिखाई देता है, वो है काला और सफ़ेद। तो सही आंसर होगा मेरा तीन। तो कुछ जानवर रात में जागते हैं, ये जानवर ये जानवर हर चीज़ को काले एवं सफ़ेद रंगों में ही देखते हैं। आइए नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। मृत सागर क्या है? ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन है, ऐसा सागर जिसका पानी जहरीला होता है, ऐसा सागर जिसमें ज्वार भाटे बहुत तीव्र गति से आते हैं, चौथा ऐसा सागर जहाँ जहाज़ चलाना खतरनाक होता है। तो हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा इसका मृत सागर के विषय में, तो वो पहला होगा कि ऐसा सागर जो सभी महासागरों व सागरों से ज़्यादा नमकीन होता है उसे मृत सागर कहते हैं। तो इसका सही आंसर होगा एक, मृत सागर समूह तल से 400 मीटर नीचे है। इसे दुनिया का सबसे निचला बिंदु भी कह सकते हैं। इसका घनत्व सबसे अधिक होता है, इसलिए इसमें कोई मछली जीवित नहीं बचती है। मृत सागर में प्रचुर मात्रा में खनिज पाए जाते हैं। साधारण जल की तुलना में 20 गुना ज़्यादा ब्रोमीन, 50 गुना ज़्यादा मैग्नीशियम और 10 गुना ज़्यादा आयोडीन होता है। तो मृत सागर के बारे में हम लोग अभी समझे। नेक्स्ट प्रश्न है सेवनटीन कि कक्षा फाइव के विद्यार्थियों को पर्यावरणीय चिंताओं के बारे में पढ़ाते समय प्रीति प्रदूषण पर अधिक बल देना चाहती है। प्रदूषण पर वांछित उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए क्रियाकलापों में क्रियाकलापों में कौन सा सर्वाधिक प्रभावी हो सकता है? तो पहला है कि विद्यार्थियों को शैक्षणिक भ्रमण पर ले जाकर किसी प्रदूषित नदी को दिखाना। दूसरा है विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों के चार्ट बनवाकर। तीसरा है कि विद्यार्थियों को विभिन्न प्रकार के प्रदूषणों से संबंधित परियोजनाओं पर कार्य करने के लिए कहना। और चौथा है किसी विशेषज्ञ को आमंत्रित, विशेषज्ञों को आमंत्रित करके वायु, जल तथा ध्वनि पर भाषण दिलाना। तो इसमें जो सबसे सटीक आंसर है प्रदूषण पर अधिक बल देने के लिए बच्चे को हम लोग बोलेंगे कि विद्यार्थियों से विभिन्न प्रकार के प्रदूषण से संबंधित परियोजनाओं पर कार्य करने के लिए कहेंगे। तो इसका सही आंसर होगा वो तीन होगा। कक्षा फाइव के विद्यार्थियों को पर्यावरणीय चिंताओं के बारे में पढ़ाते समय प्रीति को शिक्षार्थियों से प्रदूषण संबंधी कुछ प्रश्न तथा प्रदूषण पर चर्चा करना तथा प्रदूषण से संबंधित संबंधित संबंधी परियोजनाओं पर कार्य करने को कहना अधिक प्रभावित होगा, अधिक प्रभावी होगा। अठारह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ईवीएस में किसी अच्छे गृह कार्य को मुख्यतः किस पर केंद्रित होना चाहिए? गृह कार्य मतलब होमवर्क, तो होमवर्क को किस पर केंद्रित होना चाहिए? मास्टरी लर्निंग पे, पुनरावृत्ति और प्रबलीकरण पे, तीसरा है विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियां और उत्तेजना, चौथा है सदु समय का सदुपयोग। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हमारा होगा थर्ड, विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियों और उत्तेजना। ईवीएस में किसी अच्छे गृह कार्य को मुख्यतः विस्तार रूप में तथा कठिनाइयों वाला होना चाहिए, जिससे शिक्षार्थी जब गृह कार्य करें तो उससे अधिक से अधिक जानकारी उस विषय में अर्जित करनी पड़े जिस विषय पर वह कार्य कर रहा है। अतः ईवीएस में किसी अच्छे गृह कार्य को मुख्यतः विस्तारित अधिगम के लिए चुनौतियों और उत्तेजना पर केंद्रित होना चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं उन्नीस, कहते हैं शालिनी ने कक्षा फोर के विद्यार्थियों को विज्ञान केंद्र विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण की योजना बनाई है। नीचे दिया गया कौन सा सामान्य निर्देश इस भ्रमण के लिए अप्रासंगिक है, मतलब सुटेबल नहीं है। कौन सा कथन सुटेबल नहीं है? तो अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना, दूसरा है प्रदर्शन के समय अपनी शंकाओं के विषय में प्रश्न पूछना, तीसरा बिना मुझे सूचित किए कहीं न जाना, चौथा है अपने साथ पेन और नोट पैड ले जाना। तो जो अप्रासंगिक मतलब सुटेबल नहीं है वो लग पहला है कि अपना दिन भर का पूरा बस्ता लेकर आना, ये सुटेबल यहाँ पर नहीं है क्योंकि विज्ञान केंद्र जाना है। तो इसमें डिटेल देखते हैं। शालिनी ने कक्षा फोर के विद्यार्थियों को अगर विज्ञान केंद्र दिखाने के लिए शैक्षणिक भ्रमण पर ले जाती है तो शालिनी शिक्षार्थियों को यह निर्देश नहीं देगी कि वह अपने पूरे दिन का बस्ता लेकर चले, क्योंकि वह शिक्षार्थियों को शैक्षणिक शैक्षिक भ्रमण के लिए ले जाती है, किसी विद्यालय में नहीं।
नेक्स्ट हम लोग बीसवां प्रश्न को देखते हैं। प्राथमिक स्तर की अच्छी ईवीएस पाठ्यचर्या में होना चाहिए। ईवीएस की पाठ्यचर्या में होना चाहिए क्या? अपने आसपास को खोजने के अवसर प्रदान करना। दूसरा, पाठ के अंत में सबसे अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना, सबसे अधिक अभ्यास प्रश्न सम्मिलित करना, संकल्पनाओं की विस्तृत व्याख्या पर अधिक एकाग्रता, पदों की यथार्थ परिभाषा पर अधिक बल देना। तो पाठ्यचर्या में क्या होना चाहिए? अच्छी पाठ्यचर्या हो ईवीएस का, तो इसमें जो सटीक है वो होगा आपका पहला। तो सटीक आंसर जो होगा आपका पहला होगा। प्राथमिक अभ्यास, प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्यचर्या में आसपास की जानकारी, घटनाओं से संबंधित जानकारी को जानने का अवसर प्रदान होना चाहिए। अतः इस तरह का पाठ्यचर्या बनाना चाहिए ताकि लोग आसपास की जानकारी और घटनाओं के बारे में अच्छी तरह से जान सके। प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्य पुस्तकों में कविताएँ, कहानियाँ सम्मिलित करने का क्या कारण है? पहला, विषय में अधिगम में आमोद प्रमोद प्रदान करना, विद्यार्थियों में साहित्यिक रुचि विकसित करना। तीसरा है मूल संकल्पनाओं के अधिगम के अधिगम में वृद्धि करना। चौथा है विषय वस्तु को प्र, प्रस्तुत करने की नित्यचर्या और एक रास्ता में परिवर्तन करना। तो कहानियाँ और कविता शामिल क्यों किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा हमारा वन होगा, विषय में अधिगम में आमोद प्रमोद प्रदान करना। तो पहला आंसर सही होगा। प्राथमिक स्तर की ईवीएस पाठ्यपुस्तकों में कविताएँ और कहानियाँ सम्मिलित करने का कारण है कि जब शिक्षार्थी को ईवीएस की पुस्तकों का अध्ययन कराया जाए तथा अभ्यास कराया जाए तो विद्यार्थियों को विषय संबंधित कुछ आमोद प्रमोद अर्थात प्रदान किया जा सके। यह बहुत ही अच्छा प्रश्न है। इस तरह के प्रश्न आपको पूछ सकता है। कक्षा फाइव की ईवीएस की पाठ्य पुस्तक के किसी पाठ में सोचिए और चर्चा कीजिए, सोचिए और चर्चा कीजिए भाग में नीचे दिया गया कथन लिखा है। यदि आपके गांव अथवा शहर में एक सप्ताह तक पेट्रोल तथा डीजल न हो तो क्या होगा? सोचिए और चर्चा करिए में ये लिखा हुआ है। तो इस कथन का मुख्य उद्देश्य क्या है, मतलब इसको लिखने का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो पहला है छात्रों का पेट्रोल और डीजल के स्रोतों के बारे में मूल्यांकन करना, छात्रों को तेल के न्यायसंगत उपयोग के बारे में संवेदनशील बनाना, वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना, और चौथा है पेट्रोल और डीजल की कमी के बारे में जागृति उत्पन्न करना। तो ये आपके गांव में एक सप्ताह तक पेट्रोल और डीजल ना हो तो क्या होगा? तो इस तरह का टॉपिक्स पे क्यों चर्चा किया जाता है? इसका सही आंसर जो होगा वो थर्ड होगा। थर्ड कहने का मतलब वास्तविक जीवन की चिंताओं को समझने हेतु कल्पना और सोचने विचारने की कुशलता को बढ़ावा देना। तो इसका सटीक आंसर तीन होगा। ईवीएस की पढ़ाई में कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक का सबसे अच्छा उपयोग किसके लिए किया जा सकता है? पहला है शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए, दूसरा विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करने के लिए, तीसरा है प्रायोगिक कौशल को बढ़ावा देने के लिए, चौथा है कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए। तो कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक सबसे अच्छा उपयोग किस लिए किया जा सकता है? शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए। तो आंसर होगा एक। ईवीएस की पढ़ाई कक्षा में प्रश्नोत्तर तकनीक से शिक्षार्थियों में सीखने की जिज्ञासा उत्पन्न करने के लिए उपयोग की जा सकती है, क्योंकि जब कक्षा में शिक्षार्थियों से प्रश्नोत्तर करेंगे तो उसमें जानने की इच्छा उत्पन्न होगी। तो इसका सटीक आंसर एक होगा। नेक्स्ट है, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की पढ़ाई का एक मुख्य उद्देश्य है, प्रमुख उद्देश्य है अगले स्तर के अध्ययन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। दूसरा है विषय की मूल संकल्पनाओं की गहरी समझ विकसित करना। तीसरा है कक्षा की पढ़ाई को शिक्षार्थी के विद्यालय से बाहर के जीवन से संबंधित करने में सहायता करना। चौथा है स्वतंत्र रूप से हस्तसिद्ध क्रियाकलापों को करने का कौशल अर्जित करना। तो इसका जो सही आंसर होगा, प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की पढ़ाई का प्रमुख उद्देश्य जो होना चाहिए वो होना चाहिए तीसरा। सटीक आंसर हमारा होगा तीसरा। प्राथमिक स्तर पर ईवीएस की परीक्षा देने का एक उद्देश्य है कि शिक्षार्थी विद्यालय के ज्ञान के अतिरिक्त, विद्यालय ज्ञान के अतिरिक्त, विद्यालय के बाहर के ज्ञान तथा जो सामाजिक घटनाएँ हो हो रही है उससे संबंधित जानकारी को भी, से भी अवगत रहेगा। इसीलिए ईवीएस की पढ़ाई प्राथमिक स्तर पर कराई जाने लगी। तो इसका सही आंसर होगा तीसरा। एक हम लोग नेक्स्ट देखते हैं ट्वेंटी फाइव नंबर। ईवीएस की कक्षा में जल का पाठ पढ़ाते समय अंजलि ने अपने कक्षा में जल के विभिन्न स्रोतों और जल को संरक्षित करने के लिए व्यक्तिगत क्रियाओं पर रोल प्ले आयोजित किया है। इस क्रियाकलाप का मुख्य उद्देश्य है। किस पर रोल प्ले है? रोल प्ले मतलब छोटा सा नाटक है। जल के विभिन्न स्रोतों और जल को संरक्षित करने के लिए व्यक्तिगत क्रियाओं पर रोल प्ले है। तो इसका क्या उद्देश्य होगा? अधिगम की प्रक्रिया में एक रास्ता को जोड़ना। दूसरा है विद्यार्थियों को सामाजिक कुशलताओं में सुधार करना। तीसरा है अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थियों का सक्रिय भाग लेना सुनिश्चित करना। चौथा है जल के स्रोतों के विषय में विद्यार्थियों के ज्ञान में वृद्धि करना। तो इसका भी सटीक आंसर हमारा वो होगा, तीन होगा कि अधिगम की प्रक्रिया में विद्यार्थी का सक्रिय भाग लेना सुनिश्चित करना ही इस रोल प्ले का उद्देश्य होगा। मित्रों, एक सूचना है कि मैं रिमेडियल मैथमेटिक्स कह के एक सीरीज चालू करने जा रहा हूँ। रिमेडियल मतलब होता है उपचारात्मक। उपचारात्मक मतलब किन्हीं कोई सब्जेक्ट में कोई कमज़ोर हो तो उनको उपचार कैसे किया जाए। कुछ बंधुओं, हमारे शिक्षक मित्रों, साथियों का किसी कारणवश मैथमेटिक्स कमज़ोर हो गया, उन्हें जोड़ घटाव गुना भाग बोडमास समीकरण सॉल्व करना इत्यादि में काफ़ी प्रॉब्लम हो रहा है, जैसा कि हम देख पा रहे हैं आसपास में। तो उन लोगों के लिए मैं रिमेडियल मैथमेटिक्स लेके आ रहा हूँ। रिमेडियल मैथमेटिक्स में हम आपका जीरो से शुरू करेंगे, एकदम पहला क्लास दूसरा क्लास से शुरू करेंगे और आपको ट्वेल्थ तक के मैथमेटिक्स का जानकारी देंगे। मैं आशा करता हूँ कि यदि रिमेडियल मैथमेटिक्स को आप ज्वाइन करते हैं तो आपको यदि मैथमेटिक्स में प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व होगा। बस आपको मेरे दिशा निर्देश में चलना रहेगा। तो रिमेडियल मैथमेटिक्स उन लोगों के लिए है जिनका मैथ काफ़ी वीक है, उन लोगों के लिए जिनका मैथ्स बहुत दिनों से छूट गया है, जो विद्यालय में मैथमेटिक्स नहीं पढ़ाते हैं लेकिन उनको परीक्षा में पास करना है, TET पास करना है, आकलन परीक्षा पास करना है, लेकिन मैथ्स उनके लिए बाधा है, तो उन लोगों के लिए उपचारात्मक मैथमेटिक्स में लेकर आ रहा हूँ, रिमेडियल मैथमेटिक्स लेके आ रहा हूँ। यह मैथमेटिक्स काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा जिनको मैथ्स पहाड़ सा लगता है। तो आइए इस कड़ी को आगे बढ़ाते हुए हमारे व्हाट्सएप नंबर निन्यानवे तीन पैंतालीस छिहत्तर चार सौ दो पर आप लिखिए रिमेडियल मैथमेटिक्स, मैं आपको अपने ग्रुप से जोड़ूंगा और रिमेडियल मैथमेटिक्स में रिमेडियल मैथमेटिक्स क्लास शायद एक मई या दो मई से शुरू होगा, उससे पहले आप अपना लिख के भेज दें। रिमेडियल मैथमेटिक्स काफ़ी हेल्पफुल होगा आप लोगों के लिए जिनको मैथ्स पहाड़ सा लगता है। मेरा निवेदन होगा कि जिनका मैथ्स अच्छा हो वो इस ग्रुप में ना ज्वाइन करें, ये उन्हीं लोगों के लिए है जिनको मैथ्स बिल्कुल समझ में नहीं आता। तो दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा और कमेंट्स का भी इंतज़ार रहता है आपका। धन्यवाद।